प्यारे बच्चों, आपका पुनः स्वागत है आपके YouTube channel read and learn with Ranjeet Kumar पे। आज हम लोग करने वाले हैं जो aitgrade abhyas pustika है उसका कंप्लीट सॉल्यूशन, और आज हमारा है गणित कक्षा आठवीं का कंप्लीट सॉल्यूशन। जो आज हम करने वाले हैं वह है अध्याय हमारा थर्टीन, जो है सीधा तथा और प्रतिलोम समानुपात। अब आपको पता है कोई भी वस्तु अगर ऐसे बटे के रूप में रहती है तो उसे अनुपात कहते हैं, लेकिन जब कोई वस्तु इस रूप में लिखी रहे, जैसे मान लीजिए तीन अनुपात, या यहाँ पर लिख देते हैं चार अनुपात चार अनुपात तीन समानुपात, फिर यहाँ पर लिखा रहे आपके पास मान लीजिए सात अनुपात आठ, तो इस प्रकार से जो वस्तु रहती है इसे ये वाले चिन्ह को हम समानुपात कहते हैं। अब यही हमें पढ़ना है, यहाँ हम आपको उसी के आधार पर प्रश्नों को हल करना सिखाएंगे। समानुपात या सीधा या उल्टा कह सकते हैं आप, सीधा या प्रतिलोम, है ना। तो चलिए बच्चों, आज का पहला प्रश्न लेते हैं। उसके पहले प्रिय बच्चों, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगामी वीडियो आपको इसी चैनल पे मिलने वाला है। जो आगामी अध्याय है, जो भी अध्याय रहेगा उसका कंप्लीट सॉल्यूशन मिलने वाला है। और जो भी आपके अध्याय हैं इससे संबंधित, मैथ से संबंधित पूरे कंप्लीट हो चुके हैं इसके पहले कि आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और सभी वीडियो, मतलब कि सभी के वीडियो हमने अपलोड कर दिए हैं सभी सब्जेक्टों के, आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो चलिए पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है, चौदह मीटर ऊंचे एक बिजली के खंभे की छाया, एक चौदह मीटर लंबा खंभा है, उसकी छाया जो है वो दस मीटर है। कितनी है? दस मीटर है। तो समान स्थिति में उसी पेड़ की ऊंचाई, उस पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर एक और पेड़ है जिसकी ऊंचाई ज्ञात करना है, जिसकी छाया पंद्रह है। तो देखो क्या करना है, सबसे पहले हम पेड़ की ऊंचाई को मान लेते हैं। तो माना पेड़ की ऊंचाई क्या है, एक्स मीटर है। तो देखो चौदह मीटर ऊंचे एक खंभे की छाया दस है, तो हमें बताना है कितने मीटर मीटर ऊंचे पेड़ की छाया पंद्रह मीटर होगी। तो हमने इसे समानुपात के रूप में लिख दिया बच्चों। फिर क्या करें, इस पंद्रह का इधर हमने पक्षांतर कर दिया, तो पंद्रह का पक्षांतर करें तो इधर भाग में था तो इधर आके गुणे में हो गया, तो चौदह गुणा पंद्रह के बटे कितना आ गया यहाँ पर, दस आ गया। अब हमने दस को काटे पाँच से तो पाँच दूनी दस, और इसे काटे तो पाँच दिया पंद्रह। अब यहाँ पर दो बचा, इसे दो से इस चौदह काटे तो दो सत्ते चौदह, मतलब हमारा यहाँ पर सात और यहाँ वाला तीन बच गया। तो सात गुणा तीन करें तो कितना आ गया, सात त्रे इक्कीस, अर्थात इक्कीस मीटर पेड़ होगा जिसकी छाया कितनी होगी, पंद्रह मीटर होगी। अगला प्रश्न देखिए, एक रेलगाड़ी पंद्रह किलोमीटर की एक समान चाल से चल रही है। एक रेलगाड़ी पंद्रह किलोमीटर की एक समान चाल से चल रही है, वह 20 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? हमें बताना है वह 20 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। तो देखो 20 मिनट है, इसे घंटे के रूप में बदले तो 20 के बटे साठ लिख सकते हैं हम लोग, तो वही हमने लिखा है घंटे के रूप में उसे। तो देखो चाल बराबर दूरी के बटे समय, तो समय कितना हो गया 20 के बटे 60 घंटा, ठीक है, समय हो गया। अब चाल 75 थी तो 75, दूरी हमें ज्ञात करना है, दूरी जैसे का वैसा, और समय को रखा हमने 20 के बटे 60। अब इस 60 जो है वो ऊपर चल जाएगा तो 60 गुणा दूरी के बटे 20 हो गया बराबर में 75। अब इसको हल करें तो इधर देखो दूरी जैसी की वैसी ये 20, यहाँ पर देखो जो ये 20 है वो 75 के साथ गुणे में हो जाएगा और ये 60 इधर भाग में आ जाएगा। यहाँ हो गया एक जीरो से एक जीरो गया, दो एकम दो, दो तिया छः या बीस तिया साठ। तीन को पचहत्तर से काटे तो कितना आता है पच्चीस आता है, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, एक बचा तीन पाँच छः पंद्रह, पच्चीस आया। अर्थात दूरी हमारी कितनी आ गई पच्चीस किलोमीटर आ गई। कितनी आ गई बच्चों पच्चीस किलोमीटर आ गई। अब इसके बाद आपका एक और प्रश्न है इसी में क्या है कि 250 किलोमीटर की दूरी तय करने में लगने वाले समय की बात कीजिए, समय की गणना कीजिए। तो देखो हम रखेंगे यहीं पर इस सेम ऐसे ही आपको सूत्र लिखना है, जगह कम थी इसके लिए हमने समझाया नहीं। यहाँ पर आपको लिखना है चाल 75 इधर, फिर यहाँ पर क्या लिखना है आपको दूरी मतलब कि 250 दूसरे वाले का हल है, और समय यहाँ पर जैसे का वैसा आपको लिख देना। अब समय का इधर पक्षांतर कर दीजिए और 75 का इधर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा 250 बटे पचहत्तर और इधर समय बराबर में चलता रहेगा, ठीक है। अब 75 को इससे काटे तो 75 दूनी कितना होता है डेढ़ सौ, ठीक है, कितना होता है डेढ़ सौ। तो इस पूरे को हल करने पर यहाँ पर आपका निकल के आएगा लगभग आ, पूरा समय जो निकल के आएगा तीन सही एक के बटे तीन आएगा लगभग, देख लीजिएगा आप लोग। तो जब इसे तीन सही आ, आ, तीन के बटे एक आया तो इसको हम लिख सकते हैं तीन मिनट, तीन घंटा, तीन घंटा बीस मिनट, तीन घंटा बीस मिनट, इसका क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा। जगह कम थी इसके लिए बच्चों हमने समझा नहीं पाया इसको। अगर आप कमेंट करो तो मैं एक छोटा सा वीडियो की लिंक दे दूंगा जिससे कि आप इसको आसानी से कर लीजिएगा। या टेलीग्राम में चले जाइए, टेलीग्राम में मैं पीडीएफ डाल देता हूँ इसको हल की हुई, वहाँ से आप कर लीजिएगा अलग पन्ने में, ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न ले लेते हैं। किसी सॉफ्ट ड्रिंक फैक्ट्री में एक मशीन 840 बोतलें 6 घंटे में भरती हैं, 840 बोतलें 6 घंटे में भरती हैं, तो वह मशीन 5 घंटे में कितनी बोतलें भरेगी। तो आप इसे इस प्रकार से भी कर सकते थे, 840 के बटे 6 बराबर यहाँ पर आ जाता आपका x के बटे 5, इस रूप में भी आप लोग कर सकते थे, लेकिन मैंने यहाँ पर आपको अलग रूप बताया जिससे कि और कैसे इस प्रश्नों को हल करते हो आप सीख सकें। तो देखो एक घंटे में मशीन द्वारा भरी बोतल क्या हो जाएगी 840 को 6 से भाग दे देते हैं तो कितना आ गया 140 आ गया, छः कम छः, छः कम छः, दो बचा तो 24 हो गया, छः चौके चौबीस और छः शून्य शून्य, एक सौ चालीस हो गया। अब तो पाँच घंटे में भरी बोतल निकालना था तो एक घंटे में 140 है तो 140 में हम पाँच का गुणा कर देंगे तो कितने का निकल जाएगा हमारा पाँच घंटे का निकल जाएगा। तो पाँच शून्य शून्य, पाँचों के बीस की शून्य हासिल का दो, पाँच एकम पाँच और दो सात, अर्थात सात सौ बोतलें भरी जाएंगी कितने में पाँच घंटे में। अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न है, रश्मि के पास एक सड़क का मानचित्र है जिसके पैमाने में एक सेंटीमीटर की दूरी 18 किलोमीटर निरूपित की गई है। मतलब कि एक सेंटीमीटर जो है वह 18 के बराबर है। तो वह उस सड़क पर अपनी गाड़ी से बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। उसके द्वारा तय की गई दूरी मानचित्र पर बताइए या क्या होगी बताइए। तो एक के बटे अठारह बराबर एक्स के बटे बहत्तर, बहत्तर का इधर पक्षांतर कर दीजिए। देखो एक के मतलब एक सेंटीमीटर अठारह के बराबर था, अठारह किसके, अठारह किलोमीटर के बराबर था, है ना। तो हमें एक्स बताना था कि कितने किलोमीटर के बराबर आ जाएगा, सॉरी कितना जो बहत्तर किलोमीटर है वह कितने सेंटीमीटर के बराबर आएगा। तो एक के बटे अठारह की और एक्स के बटे बहत्तर, बहत्तर का इधर पक्षांतर किए तो बहत्तर के बटे कितना हो गया अठारह, बराबर कितना आ गया एक्स, अठारह एकम अठारह, अठारह चौके कितना होता है बहत्तर, अर्थात एक्स बराबर कितना आ जाएगा चार सेंटीमीटर, क्योंकि एक बराबर अठारह तो चार बराबर कितना बहत्तर। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, यदि मोटे कागज की 12 सीटों का भार 40 ग्राम है तो ऐसे ही कागज की कितनी सीटों का भार ढाई किलोग्राम होगा। पहली बात तो हम ढाई किलोग्राम को ग्राम में बदले तो एक किलोग्राम में आपको पता है एक हज़ार ग्राम होते हैं। कितने? एक केजी में एक हज़ार ग्राम होते हैं। तो यहाँ पर हमने सेम वैसे ही किया, इसको बदल दिया ढाई किलोग्राम को ग्राम में तो ढाई सौ ग्राम आ गया। तो बारह सीटों का भार चालीस ग्राम है तो कितनी सीटों का भार पच्चीस सौ ग्राम होगा हमें बताना है। पच्चीस सौ का इधर पक्षांतर कीजिए तो बारह गुणा पच्चीस सौ बटे चालीस आ गया। अब एक जीरो से एक जीरो कट गया और चार एकम चार, चार तिरे बारह। अब ढाई सौ गुणा तीन कर दिए तो कितना आ गया सात सौ पचास सीट, अर्थात सात सौ पचास सीट का जो वजन है या वजन जो है वह भार जो है वह ढाई किलोग्राम होगा। अगला प्रश्न है बच्चों, प्लीज़ बच्चों चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि जो भी वीडियो डालेगा अगला तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप आसानी से सॉल्यूशन कर सकते हो कि नहीं सभी सब्जेक्ट का, और कोई भी जानकारी रहती है वो मिल जाती है आपको। इसी के लिए तो कह रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। छठवां प्रश्न है, एक टंकी एक घंटे में एक घंटे बीस मिनट में भरने के लिए छह पाइपों की आवश्यकता, सॉरी एक टंकी को एक घंटे बीस मिनट में भरने के लिए छह पाइपों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। यदि उसी प्रकार के पांच पाइपों का ही उपयोग किया जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी? तो एक घंटे बीस मिनट की बात किया, इसके लिए घंटे को मिनट में बदले तो अस्सी मिनट हो गया, एक घंटे में साठ और बीस जोड़ दी तो अस्सी मिनट। तो छः पाइप अस्सी मिनट में भरते हैं तो पांच पाइप की कितने मिनट में भरेंगे? तो देखो हमने पाँच गुणा एक्स लिख दिया इधर, अब पाँच का इधर पक्षांतर कर दिए तो पाँच से काटे तो पाँच एकम पाँच, पाँच छक्का तीस, मतलब छः गुणा सोलह अर्थात छियानवे। कितने? छियानवे मिनट में वह जो है पांच पाइप पूर्णतः एक टंकी को भर लेंगे। कितना आएगा? छियानवे मिनट आएगा। अगला प्रश्न ले लेते हैं बच्चों, सातवां प्रश्न है, और सातवां प्रश्न देखो मिठाई वाला है बच्चों, आपने मिठाई तो खाया ही होगा।
यदि किसी डब्बे की मिठाई को 24 बच्चों में बांटा जाए तो प्रत्येक बच्चे को पाँच मिठाइयाँ मिलती हैं। मतलब अगर 24 बच्चों बच्चों में बांट रहे हो जो मिठाई के डब्बे हैं तो पाँच मिठाइयाँ मिलती हैं। यदि बच्चों की संख्या चार कम हो जाए, मतलब 24 से कितनी हो जाए, 20 हो जाए, 24 से कित, कितनी हो जाए, 20 हो जाए, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाई मिलेगी? तो 24 बच्चे को पाँच मिठाई मिलती है तो 20 बच्चों को चार कम करना पड़ेगा, चार कम बोला है, देखो चार की कमी, तो 20 बच्चों को कितनी मिठाई, एक्स मान लिए हमने उसको, एक्स मिठाई मिल रही है। तो अब एक्स को इधर ही रख दिए, 20 का पक्षांतर किया हमने, तो 24 गुणा पाँच के बटे क्या हो गया, 20, तो पाँच एकम पाँच, पाँच चौके बीस, तो 24 के बटे कितना बचा, चार बचा, तो चार एकम चार, चार छह कितना हो गया, 24। तो इस तरह से बच्चों हमारा इस प्रश्न का उत्तर कितना हो गया, छह हो गया, एक्स बराबर कितना आ गया, छह आ गया। अगला प्रश्न लेते हैं और अगला प्रश्न देखेंगे ध्यान से बच्चों। यदि 15 श्रमिक किसी दीवार को 24 घंटों में निर्मित कर सकते हैं, मतलब 15 जो श्रमिक है वो सॉरी 24 नहीं 48 है, सॉरी 48 घंटों में निर्मित कर सकते हैं, तो इसी कार्य को 30 घंटे में पूरा करने के लिए कितने श्रमिकों की आवश्यकता होगी? तो हमने माना एक श्रमिक जो है वह 30 घंटे में कार्य को पूरा कर देंगे, 30 का फिर पक्षांतर कर दिए तो 30 बटे में आ गया। अब यहाँ से पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस कर दीजिए और दो से इसको डायरेक्ट भी काट सकते थे आप, वैसा नहीं करना तो और तरीका हमारे पास कि पाँच दिया पंद्रह, पाँच छक्का, सॉरी हाँ पाँच छक्का तीस, आप इस प्रकार से इसे काट लीजिएगा। थोड़ा यहाँ पर हम अलग लिख के काटते हैं, देखिए पंद्रह गुणा कितना है अड़तालीस के बटे में कितना आ जाएगा तीस, तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, और दो एकम दो, दो दूनी चार, दो चौके आठ, अर्थात कितना आ जाएगा चौबीस। तो एक्स बराबर कितना आ गया चौबीस। यहाँ पर देखो हमने काटा है तो इसे काटा हमने सबसे पहले छः से, तो छः पंचे तीस, छः छिंग छत्तीस, छः सात बयालीस, छः आठ अड़तालीस, आठ बार कटा अड़तालीस। अब यहाँ पर पाँच एकम पाँच और पाँच दिया पंद्रह, तीन गुणा आठ कर दी तो ये भी कितना आ गया चौबीस, अर्थात इस प्रश्न का उत्तर कितना हो जाएगा चौबीस श्रमिक लगेंगे तीस घंटे में अगर आपको काम को कंप्लीट पूरा करना है तो। अगला प्रश्न है हमारा नौवां प्रश्न है, एक कार एक स्थान तक पहुंचने में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलकर दो घंटे का समय लेती है, तो 80 किलोमीटर चाल कर दिया जाए उसकी तो कार को कितना समय लगेगा उस स्थान तक पहुंचने में? तो देखो 60 किलोमीटर से दो घंटे लगते हैं तो 80 किलोमीटर से माना x लगता है, तो x को सिंगल कर दें हम यहीं पर ही, तो 80 किधर आ जाएगा, इधर बटे में आ जाएगा, तो एक जीरो से एक जीरो क्या हुआ कट गया, तो छह दूनी बारह, बारह के बटे कितना आ गया आठ। अब इसको और काटे तो चार त्रे बारह, चार दूनी आठ, तो आ गया x बराबर तीन के बटे कितना दो। अब इसको और काट दिए हमने तो दो एकम दो, दो एकम दो भागने जाता दशमलव लगाए तो शून्य हो गया, और दो पंचे दस, मतलब एक दशमलव कितना आ गया पाँच, अर्थात हम एक दशमलव पाँच को क्या बोलते हैं डेढ़ घंटे बोलते हैं, यानी कि एक सही एक के बटे दो घंटे, अर्थात कितने घंटे लगेंगे डेढ़ घंटे लगेंगे अगर आप अस्सी किलोमीटर की चाल से चल रहे हो तो उस स्थान तक पहुंचने में।
और अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है बच्चों, देखो बहुत अच्छा आपने तीलियों से खेला ही होगा, माचिस की तीलियों से या डंडियों से कभी ना कभी। तो यहाँ पर उसी संबंधी प्रश्न है, किस किसने खेला है कमेंट करके बताइए मुझे, तीलियों से, माचिस की तीलियों से। चलो तो प्रश्न देखो, रहमान तीलियों या डंडियों का प्रयोग करते हुए एक पहिया बना रहा है। दिख रहे हैं आपको पहिया यहाँ पर, ये तीन पहिए। वह समान तीलियां इस प्रकार लगाना चाहता है कि किन्हीं भी क्रमागत तीलियों के युग्मों के बीच के कोण बराबर हैं। तो निम्नलिखित सारणी को पूरा करते हुए निम्न के प्रश्न को उत्तर दीजिए। तो देखो यहाँ पर पहला, तीलियों की संख्या अगर चार, छः, आठ, दस, बारह दी है तो क्रमागत तीलियों के एक युग्म के बीच कोण क्या है। पहले अगर चार है तो पूरा कोण कितने अंश का होता है, 360। अब तीलियां कितनी क्या है, चार, तो चार का भाग दे दो, चार एकम चार, चार नाम छत्तीस, चार शून्य शून्य, अर्थात कोण कितना आ जाएगा, नब्बे। उसी प्रकार छः का साठ, आठ का क्या आ जाएगा, तीन सौ छः, सॉरी फिर से देखिएगा, यहाँ पर क्या जाएगा, 360 में भाग करना है आपको किसका, आठ का, तो आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिरी चौबीस, आठ चौके बत्तीस, चार बार गया, कितना बच गया, चार बच गया, आठ पंचे चालीस हो गया, वहां पर चार बचा तो यहाँ चार लिखे तो चालीस, तो आठ पंचे चालीस, तो कितने डिग्री का, पैंतालीस। उसी प्रकार दस से छत्तीस और बारह से तीस। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से आप भाग दे के भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर दो प्रश्न दिए गए हैं, उन दोनों प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। बच्चों अगर आपको वीडियो तेज लगता है तो कृपया कर आप स्लो कर लीजिएगा, आपका यूट्यूब में ऑप्शन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, पंद्रह तीलियों वाले एक पहिए के क्रमागत तीलियों के किसी युग्म का कोण बताइए। ठीक है, पंद्रह तीलिए तो तीन सौ साठ को पंद्रह से भाग दे दो, तो भाग दिए तो कितना आ जाएगा, चौबीस अंश आ जाएगा। अर्थात पंद्रह तीलियों के एक जब हम पहिया बनाते हैं तो उनमें से जो कोण का युग्म बनेगा, एक कोण चौबीस डिग्री का बनेगा। उसी प्रकार आगे अगला प्रश्न क्या है, यदि क्रमागत तीलियों के प्रत्येक युग्म के बीच कोण 40 डिग्री है तो आवश्यक तीलियों की संख्या कितनी होगी। तो अब तीलियां बताना है, कोण दिया है तो 40, 360 को 40 से भाग दे दिए तो ये क्या होगा, एक जीरो से एक जीरो जीरो गया, चार एकम चार, चार नाम छत्तीस, अर्थात नौ तीलियां लगे जो हैं वह क्रमागत लगेंगे अगर 40 डिग्री का कोण बना है तो। तो देखा बच्चों, इस प्रकार से हमने यहाँ पर अध्याय नंबर तेरह आपका कर लिया है और अध्याय नंबर तेरह जो था वो था आपका सीधा और प्रतिलोम समानुपात। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, आपके स्कूल ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा, सभी को शेयर कर दीजिएगा आप लोग, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चों का फायदा हो सके। तो बच्चों अगर आपको कोई वीडियो की लिंक चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा, उसमें आपको मिल जाएगी। और ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें और आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके आप उत्तर हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है बच्चों, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Thank you for watching student.